तो दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग जानते ही हैं कि आपके Coast Guard Navig GD, DB Oriantric के 02-2022 बैच की जो Final Medit List है वो आ चुकी है और जो Candidate Short List हो चुके हैं उनके लिए Stage 3 के Admit Card भी इशू कर दिये गए हैं जिनके थुरू आप लोग जो है INS चिलका के उपर Report करेंगे तो दोस्तों आज का जो यह वीडियो है इसमें हम बात करेंगे आपकी Final Cut-Off को लेकर के कि इस बार जो Navig GD की Final Cut-Off है category-wise वो क्या रही है तो अगर आप लोग भी जो है Coast Guard Navig Exam के तयारी कर रहे हो तो आज का जो हमारा यह वीडियो है यह आपके लिए काफी ज़्यादा Special रहने वाला है तो इसको end तक जरूर से देखिएगा और साथ ही जो है अगर आप लोग चैनल के उपर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लें और बैल आइकोन को प्रेस कर लें ताकि आप लोगों को हमारे दुआरा दिये जाने वाले सभी latest updates मिलत रहे है तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो बिना किसी देरी के तो दोस्तों अगर हम बात करें इसकी cutoff को लेकर के तो मैं आपको बता दूँ कि इस बार जो है आपको cutoff में जो है काफी ज़्यादा bounce देखने को मिला है तो यहाँ पर अगर हम बात करें नाविक GD में general यानि की unreserved category को लेकर के कि इस बार जो है नाविक GD में general की final cutoff क्या रही है तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि इस बार जो आपकी general की final cutoff है वो 86 marks तक चली गई है ठीक है क्यूंकि आपको बता है कि जो paper होता है नाविक GD का वो 110 marks का होता है जिसमें कि general की cutoff है वो final cut cutoff 86 marks चली गई है यानि कि यहाँ पर competition day by day increase हो रहा है और इस बार भी जो है आप लोग देख सकते हो कि cutoff 86 marks चली गई है तो यह day by day high होती जा रही है ठीक है अब अगर हम बात करें यहाँ पर OBC की non criminal layer category को लेकर के कि यहाँ पर OBC में cutoff क्या रही है तो यहाँ पर OBC category की cutoff है वो आपके 81 marks रखी गई है ठीक है EWS category को लेकर कि यह बात की जाए तो यहाँ पर EWS की जो final cutoff है वो आपके 78 marks तक चली गई है ठीक है SC और ST की cutoff है वो पहले कम रहती थी लेकिन यहाँ पर जो है इस बार अगर देखा जाए तो SC category की cutoff है वो 74 marks और साथ ही जो ST category है इसकी जो cut off है वो 70 marks तक चली गई है ठीक है इसके अलावा दोस्तों मैं आप लोगों को यह भी बता दूं कि काफी सारे candidates जो है वो stage 2 में document verification में reject हो गए थे क्यूंकि उनके पास में जो है proper documents नहीं थे क्यूंकि आप लोगों को पता है कि Indian Coast Guard में जो है document verification एक बहुत बढ़ा rule play करता है त तो काफी सारे candidates जो है वो सिर्फ और सिर्फ अपने cast certificate की बज़े से reject हो गए थे क्यूंकि उनके पास में जो है central का valid cast certificate नहीं था क्यूंकि काफी सारे लोग क्या करते हैं कि application form को fill up करते time जो है state का जो cast certificate होता है वो apply कर देते हैं लेकिन आप लोगों को यहाँ पर clearly mention कर रखा ह Indian Coast Guard ने कि आपके पास में जो cast certificate होता है वो central का cast certificate होना चाहिए तो दोस्तों अगर आप लोग जो है Coast Guard exam की तयारी कर रहे हैं तो मैं बार बार आप लोगों को यही बोलना चाहूंगा कि आप लोग जो है अपने documents को prepare रखें उसमें जो है किसी भी प्रकार की कोई भी जो गलत दोर बताना चाहूंगा टेस्ट बुक के बारे में दोस्तों टेस्ट बुक पर जो है अभी golden goodbye sale चल रही है जिसका कि आज last day रहने वाला है तो इस golden goodbye sale में जो है आप लोगों को अभी टेस्ट बुक का जो 18 मन्त का pass है वो सिर्फ और सिर्फ 399 रुपीज में देखने को मिल ज दोस्तों टेस्ट बुक के एक ही pass के अंदर आप लोगों को जितने भी defense exams होते हैं उनके लिए mock test और test series का access देखने को मिल जाता है और यहां पर जो test series है वो काफी अच्छे level पर तयार की गई है और exam oriented test series है तो इसको आप लोग access करना बिलकुल भी मत बुलिएगा तो इसके यह links जो है वो आप लोगों को इसे वीडियो के नीचे description box में दी गई है तो आप लोग जो है उसके थ्रू test book pass को जो है purchase कर सकते हो और जो coupon को DP10 है इसको use करना बिलकुल भी मत बुलिएगा जिससे कि आप लोगों को अच्छा discount देखने को मिल जाएगा तो I hope कि आप लोगों and thank you so much for watching this video